नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको फिर से एक बार हमारे YouTube channel CMC IT program में। मैं हूं रोशन और आज के इस ट्यूटोरियल में हम सीखने वाले हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 2007 या किसी भी वर्जन में माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट को मल्टीपल column में डिवाइड करना। दोस्तों बहुत ही यूजफुल वीडियो है। आप देखे होंगे जब भी किसी न्यूज़पेपर में देखते हैं या आर्टिकल्स लिखते हैं या फिर कोई भी आप जो बुक्स वगैरह वगैरह देखते हैं तो वहाँ पे क्या होता है, तो पेज का कुछ पार्ट जहाँ पे रिक्वायरमेंट हिसाब से आपको column में डिवाइड किया जाता है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है फर्स्ट इतना जो है यहाँ पे ये जो देख रहे हैं, ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं 2 कॉलम्स में डिवाइड किया गया है, आप देख सकते हैं आसान से, ठीक है, दोनों इक्वल है, जहाँ पे स्पेस भी मेंटेन किया गया है। इसके नीचे जो यहाँ पे हम देखेंगे तो यहाँ पे फिर आपको 5 कॉलम्स में डिवाइड किया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं 5 column सब इक्वल कॉलम्स है, ठीक है दोस्तों, और इक्वल स्पेस है। इसके नीचे आप देख सकते हैं ये जो है यहाँ पे 3 कॉलम्स में डिवाइड किया गया है और 3 कॉलम्स को जो है स्पेस मेंटेन किया गया है, कम किया गया है पहले से। और यहाँ पे जो 3 कॉलम्स है, तीनों कॉलम्स को साइज डिफरेंट डिफरेंट है, फर्स्ट के ज़्यादा, सेकंड के थोड़ा सा कम और थर्ड के और भी कम यहाँ पे बनाया गया है। तो दोस्तों इस तरह हम क्या करेंगे, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आप रिक्वायरमेंट हिसाब से मल्टीपल कॉलम्स में हम डॉक्यूमेंट को किस तरह डिवाइड करते हैं वो जानेंगे। यहाँ पे फिर देख सकते हैं कि लास्ट में सिंगल column है और यहाँ पे जो है, यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में आपको थोड़ा सा इसका ब्रेड्थ कम है, सेकंड को लास्ट को आपको ब्रेड्थ ज़्यादा है। और यहाँ पे लास्ट में देखेंगे फर्स्ट का ब्रेड्थ ज़्यादा है, लास्ट का ब्रेड्थ कम है। तो इस तरह हम किस तरह हम डिजाइन करेंगे कि किसी भी डॉक्यूमेंट को मल्टीपल कॉलम्स में रिक्वायरमेंट हिसाब से हम मेंशन करेंगे। दोस्तों चलिए क्या करते हैं, हम ट्यूटोरियल शुरू करते हैं। तो ट्यूटोरियल शुरू करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप न्यू हो या फिर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर दीजिएगा, ताकि हमारे जितने लेटेस्ट वीडियो जो सबका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले एक न्यू फाइल हम चलते हैं। यहाँ पे तो ऑलरेडी column में डिवाइड किया गया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम एक न्यू फाइल बनाते हैं दोस्तों। यहाँ पे न्यू फाइल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे न्यू फाइल में जाकर के हम क्रिएट में क्लिक करते हैं, न्यू फाइल बन चुका है। तो इसके लिए कुछ हमें कंटेंट चाहिए दोस्तों। यहाँ पे हम एक रैंड फंक्शन इस्तेमाल कर देते हैं। रैंड फंक्शन में आपको ऑटोमेटिकली टाइप नहीं करना होता है, यहाँ पे फाइव करेंगे तो ये जो है आपको ये रैंड फंक्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत कंटेंट यहाँ पे बन चुका है दोस्तों। अब क्या करना है, तो हमें इसको अब रिक्वायरमेंट हिसाब से जितना column हमें मेंशन करना है उतना करना है। स्पेस मार्जिन कम कर देते हैं, पेज लेआउट में जाकर के आपको जो मार्जिन है, मार्जिन यहाँ पे थोड़ा कम कर देते हैं दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये जो है एक डॉक्यूमेंट है जिसमें बहुत सारे कंटेंट लिखा गया है। चलिए दोस्तों हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम एक एक करके जानते हैं। तो ये जो है column कहाँ पे, सबसे पहले हमें पेज लेआउट में जाना होगा। यहाँ पे मान लीजिए पेज लेआउट में हम क्लिक करेंगे, पेज लेआउट में जब भी क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक आप column ऑप्शन पा सकते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे जो है, ये जो है यहाँ पे इससे हम सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद अगर आप यहाँ फर्स्ट में देखिए, यहाँ पे सिंगल column है दोस्तों, ये सिंगल column तो है ही, यहाँ पे एक ही column है। वन में क्लिक करेंगे तो कोई इफेक्ट नहीं होगा। और इसके बाद two columns है, जब भी two columns करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे two columns में आपको डिवाइड हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे कंट्रोल जेड कर देते हैं। तो इसके आगे का ऑप्शन यहाँ पे जब भी थ्री करेंगे दोस्तों तो ये जो है यहाँ पे जितना सिलेक्शन पार्ट है, सिलेक्शन किया गया पार्ट को 3 कॉलम्स में डिवाइड होगा और इक्वल स्पेस मेंटेन किया हुआ रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो इसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, अगर हम लेफ्ट वाला में क्लिक करते हैं तो लेफ्ट का जो यहाँ पे है, लेफ्ट का इस तरह का आपको column जनरेट होगा और इसका ये जो सेकंड column है आपको इसका जो ब्रेड्थ ज़्यादा होगा, ठीक है। ये फॉर्मेट प्री फॉर्मेट है दोस्तों, प्रीसेट आपको कॉलम्स है। अब क्या करते हैं, कंट्रोल जेड करते हैं। इसके बाद हम क्या करते हैं, column में अगर हम राइट वाला करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि फर्स्ट column इससे पहले जो लेफ्ट वाला में था, फर्स्ट column जो उसका ब्रेथ कम था और लास्ट वाला को ज़्यादा। यहाँ पे जस्ट अपोजिट है दोस्तों, पहला वाला जो column है इसका ब्रेथ ज़्यादा है और नेक्स्ट वाला को column यहाँ पे ब्रेथ कम है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह हम column मेंशन कर सकते हैं। अगर देखिए अब लास्ट में दोस्तों यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट आपको मज़ेदार यहाँ पे ऑप्शन सब दिया गया है, मोर कॉलम्स में जाएंगे। मोर कॉलम्स में जाएंगे तो यहाँ पे ऑलरेडी दोस्तों प्रीसेट शो मैंने पहले ट्यूटोरियल में दिखा चुका हूँ। यहाँ पे अगर आप दो column करना चाहते हैं, ये डिफॉल्ट है दोस्तों, जब भी आप ओपन करेंगे column ऑप्शन को तो यहाँ पे डिफॉल्ट सिलेक्शन किया हुआ रहेगा, क्योंकि वन column ऑलरेडी सिलेक्शन किया हुआ रहता है, डिफॉल्ट है। हम क्या करते हैं, दो column करते हैं। अगर लाइन बिटवीन तो यहाँ पे लाइन बिटवीन में क्लिक कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे आप जितना column ले सकते हैं यहाँ पे टाइप करके ले सकते हैं। और यहाँ पे जो है जब भी हम ओके करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे column दो column में डिवाइड हो चुका है और लाइनिंग यहाँ पे दिया गया है दोस्तों, ठीक है। तो इसके बाद हम क्या करते हैं, हम फिर नेक्स्ट कंटेंट को लेते हैं। यहाँ पे हम मान लीजिए इसी को हम जो नेक्स्ट है यहाँ पे हम इसी सिलेक्ट करते हैं, इतना सिलेक्ट करें, जो सिलेक्ट पार्ट करेंगे उसी को क्या होगा, डिवाइड होगा। यहाँ पे column में जाएंगे और मोर कॉलम्स में जाएंगे। यहाँ पे सिलेक्टेड टेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे जब तक रहेगा तब तक हम जितना कुछ सिलेक्ट करेंगे उतना ही क्या होगा, यहाँ पे column में डिवाइड होगा। यहाँ पे 3 column कॉलम्स करते हैं तो 3 कॉलम्स करने के बाद में दोस्तों अगर हम यहाँ पे देख सकते हैं कि विड्थ और स्पेसिंग यहाँ पे 2.17, 2.17 इक्वल विड्थ है column को, ठीक है। और यहाँ पे स्पेसिंग 0.5, 0.5 है। अगर हम चाहते हैं कि column को जो है फर्स्ट column जो है यहाँ पे इसको इंक्रीज करना चाहते हैं, इसको ब्रेड विड्थ को, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से इक्वल column विड्थ में यहाँ से रिमूव कर देंगे दोस्तों, ठीक है। रिमूव कर देने के बाद यहाँ पे 3 column 2.17 है, इसे 3.17 कर देते हैं, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे 2.17 और यहाँ पे इसे 1.67 कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ जो प्रीव्यू है यहाँ से आप जाहिर यहाँ से मेंट कर सकते हैं कि फर्स्ट column ज़्यादा आप विड्थ ज़्यादा है, सेकंड का इसे कम है, थर्ड का इससे भी कम है, ठीक है। अगर आप स्पेस मेंटेन करना चाहते हैं तो यहाँ से मेंटेन कर थ्री कर सकते हैं। इससे क्या होता है दोस्तों, तो स्पेस जो है, स्पेस जो है, स्पेस आपको मेंशन होगा, ठीक है। यहाँ पे 0.3 कर देते हैं, 0.3 कर देते हैं और ओके करेंगे जब भी दोस्तों, तो ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लाइनिंग आपको नहीं दिया गया है। यहाँ पे क्या करेंगे तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि फर्स्ट जो column है ये ब्रेड्थ ज़्यादा है, विड्थ ज़्यादा है, सेकंड का क्या है आपको विड्थ कम है, और थर्ड का क्या है तो इससे भी विड्थ कम है दोस्तों, ठीक है। फिर इसे क्या करते हैं हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अगर हम लाइनिंग करना चाहते हैं तो लाइनिंग करना चाहते हैं यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे सिलेक्ट करें, ठीक है, यहाँ पे सिलेक्ट करें और इसके बाद हम क्या करेंगे, column में जा कर के मोर column में जाएंगे, ठीक है, यहाँ पे थ्री है, लाइन बिटवीन कर देंगे तो यहाँ पे क्या होगा, लाइनिंग यहाँ पे क्रिएट जनरेट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह क्या कर सकते हैं, हम column को मेंशन कर सकते हैं। जितना column आपको बनाना है और जितना लाइनिंग आपको सेट करना है और जितना स्पेस मेंशन करना है आसानी से कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए आगे चलते हैं। मान लीजिए यहाँ पे क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे column में जा करके हमें क्या करना है, मोर column में, मोर column में जा करके इसके बाद यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट column हम दे सकते हैं, स्पेसिंग मेंशन कर सकते हैं। ये दो ठो है दोस्तों। यहाँ पे अगर क्या करेंगे, मान लीजिए कि इसे हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे column में क्लिक करके मोर कॉलम्स में क्लिक करके अगर इस तरह जो हम करते हैं तो ये फॉर्मेट देख रहे हैं ऑलरेडी है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं वाइट को और स्पेसिंग को, ठीक है। और यहाँ पे लाइन बिटवीन करेंगे तो क्या होगा, लाइन बिटवीन टू कॉलम्स है, फर्स्ट कॉलम्स आपको स्मॉल है, सेकंड column बड़ा है। ओके करेंगे, देख सकते हैं आपको इस तरह फॉर्मेट किया गया है दोस्तों, देख रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये पहला column का जो वाइट है कम है और दूसरा का आपका ज़्यादा है। ये क्या है, आपको प्रीसेट फॉर्मेट है, प्री फॉर्मेटेड है, ऑलरेडी फॉर्मेट किया गया है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे एक ऑप्शन में चलते हैं। मान लीजिए इसे हम क्या करते हैं, इसे हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे बाकी जो एक ऑप्शन है मोर column में जाकर के अगर यहाँ पे इसमें क्लिक करते हैं तो जस्ट अपोजिट होगा दोस्तों, फर्स्ट वाला, और यहाँ से मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके बाद करने के बाद यहाँ पे टू करेंगे, ठीक है, यहाँ पे लाइन में सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पे ये चूज करेंगे। जब भी ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं कि फर्स्ट का जस्ट अपोजिट है। फर्स्ट में फर्स्ट जो column है इसका ब्रेड्थ आपको कम था, सेकंड का ज़्यादा था। यहाँ पे फर्स्ट को ज़्यादा है और सेकंड को कम है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह हम मेंशन कर सकते हैं। और लास्ट में एक बार और अगर हम चाहते हैं होल डॉक्यूमेंट को हम सिर्फ टू column में डिवाइड करना चाहते हैं तो क्या करेंगे, यहाँ पे मान लीजिए कि मोर column में जाएंगे, ठीक है, मोर column में जाएंगे और होल डॉक्यूमेंट यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे दोस्तों, होल डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करेंगे, होल डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करके यहाँ पे इक्वल करना है तो इक्वल में जिस तरह करना है यहाँ पे कर सकते हैं और ओके कर सकते हैं। तो आपका जितना डॉक्यूमेंट है यहाँ पे डॉक्यूमेंट में जितना देख रहे हैं सिर्फ आपको दो पार्ट किया गया है, ठीक है दोस्तों। तो इस तरह क्या कर सकते हैं, हम column को मेंशन कर सकते हैं। तो आज का ट्यूटोरियल था जिसमें हमने सीखा कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट में हम किस तरह किसी भी वर्ड डॉक्यूमेंट को हम मल्टीपल column में डिवाइड कर सकते हैं। इसके साथ साथ आज का ट्यूटोरियल पर ख़त्म होता है और आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, एक दूसरे के साथ SHARE करें और नई यूट्यूब वीडियो पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। और किसी तरह का कोई प्रॉब्लम हो, हमारे बहुत सोशल मीडियाज है, आप कमेंट कर सकते हैं ताकि सोल्यूशन कर सकूं। धन्यवाद।